So hello everyone, Har Har Mahadev guys, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग गाइस? आई होप आप सब लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So good morning everyone. So guys, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ आपकी लाइफ में Fate Of your Life क्या है, मतलब आपकी destiny क्या है, ठीक है, आपको आपकी किस्मत में क्या लिखा है, आपके भाग्य में क्या लिखा है, आपके आने वाले टाइम में ऐसा क्या है जो आपको मिलकर ही रहेगा। ओके, मतलब आपकी marriage भी हो सकती है, वो वो आपके career वाइज भी हो सकता है, ठीक है, वो कुछ किसी भी चीज़ के ऊपर फोकस्ड हो सकता है, ठीक है। सो यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ है गाइज, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है तो आपके लिए है फर्स्ट पाइल। आप पॉज करके देख सकते हो आराम से अपनी रीडिंग, ओके, पाइल पिक कर सकते हो अपने लिए। एंड फर्स्ट पाइल के लिए ही लक्ष्मी माँ का कार्ड है, तो आप लोग लक्ष्मी माँ के कार्ड को पिक कर सकते हो इंट्यूटिवली। ओके, सेकेंड पाइल यहाँ पे है Aphrodite goddesses, inner goddesses. Okay, and also अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे इन डेट ऑफ बर्थ में से आती है तो आपके लिए सेकेंड पाइल होगी। Okay, so guys time stamp description में रहेंगी जैसे कि आपको पता ही है। ओके, एंड अगर आपको पर्सनल रीडिंग बुक करवानी है किसी भी क्वेश्चन के ऊपर, कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो गाइस आप मुझसे पर्सनल रीडिंग बुक करवा सकते हो इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम करके, लिंक इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन में है टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर सीधा आप अबाउट सेक्शन पे भी जाकर आप मुझे लिंक देख सकते हो, ठीक है, इंस्टाग्राम का होगा। सो, वहाँ से आप क्लिक करके सीधा ही पहुँच जाओगे आईडी पे, एंड वहाँ मुझे मैसेज कर देना, डीएम कर देना। ओके, एंड गाइस स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग को, fate of your life, destiny of your life, ठीक है। आपकी ज़िंदगी में ऐसा क्या है जो आपको मिलकर ही रहेगा, ऐसा क्या है जो आपकी किस्मत में आ चुका है। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग। एंड अगर आप न्यू हो गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आने वाले सभी नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। ओके, सो गाइस यहाँ पे है ब्राइट फ्यूचर कार्ड, लक्ष्मी जी का कार्ड है, ठीक है। एंड ऑल्सो आपकी अगर डेट ऑफ बर्थ 1 6 18, 4 22 14, 16 12 10, 24 26, 8 28, 30 20, 12 31। ओके, सो ये अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ हैं तो आपके लिए है फर्स्ट पाइल। ओके, सो ऑल्सो गाइस यहाँ पे लक्ष्मी जी का कार्ड आया है आपके लिए। सबसे पहली चीज़ तो बहुत अच्छी एनर्जीज आपके लिए निकल कर आई हैं। इसका मीनिंग तो यही हुआ गाइस, आप लोग बहुत ज़्यादा ब्राइट फ्यूचर देखने वाले हो आने वाले टाइम में। इस टाइम जो भी आप हो, मतलब आपकी लाइफ में जो भी चल रहा है, आप उसको it's okay okay, आप उसको सहन कर रहे हो, I know, ठीक है, आप उसके थ्रू जा रहे हो, चाहे अगर अच्छी भी लाइफ है बहुत अच्छी बात है, बट आने वाले टाइम में भी आपका ब्राइट फ्यूचर रहने वाला है, ठीक है। आप एज अ लक्ष्मी माँ की तरह देखे जा सकते हो अपने फैमिली की तरफ से, या आप बहुत लकी हो सकते हो अपने फैमिली वालों के लिए, या जब भी आपका बर्थ हुआ होगा तो आपके फैमिली में बहुत सारी खुशियाँ आई होंगी, ठीक है। सो ऑफ कोर्स ऐसा कुछ हुआ होगा, आपके फैमिली वालों को पता होगा, आप पूछना ज़रूर कि आपके बर्थ पे ऐसा कुछ स्पेशल हुआ था या नहीं, ओके। सो यहाँ पे लक्ष्मी माँ आई हैं तो आप एज अ लक्ष्मी के रूप में आए थे अपनी फैमिली में, चाहे अगर आप बॉय हो आपके ऊपर भी ये गाइस जाएगी बात चीज़, क्योंकि मुझे यहाँ पे ऐसे दिख रहा है कि यस आप एक लक्ष्मी का रूप हो सकते हो, ठीक है, चाहे बॉय हो चाहे गर्ल, गर्ल्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैसेज है ये, ओके। और अगर आप बॉय भी हो आप भी बहुत लकी और भाग्यशाली हो सकते हो अपने फैमिली वालों के लिए, ठीक है। सो यहाँ से देख लेते हैं गाइस सबसे पहले what is written in your destiny और फेथ, ओके। आपकी फेथ क्या है आपकी लाइफ का, आपकी destiny क्या है, ठीक है। सो गाइस मैं career रीडिंग लेकर आऊँगी, ठीक है, इवनिंग में I think आज आ जाएगी या फिर कल आ जाएगी, ठीक है। तो आपके लिए career रीडिंग आ जाएगी, आप स्ट्रेस फ्री रहो, टेंशन मत लो, ठीक है। किसी ने रिक्वेस्ट की है यहाँ पे कि आप career रीडिंग नहीं डालते हैं, बट career रीडिंग आप लोग देखते ही नहीं हो गाइस, मैं डालती ज़रूर हूँ, जब भी डालती हूँ आप बहुत कम देखते हो, ठीक है। सो इसलिए मेरा मन नहीं करता फिर वो रीडिंग डालने का टॉपिक पे, बट येस मैं डालूंगी ज़रूर, ओके। ओ ओ ओ ओके ओके, बहुत सारे कार्ड्स आए हैं, ये ले लेते हैं हम। यहाँ पे जॉय है, यहाँ पे आपके लिए ट्रिकरी आया है सबसे पहले तो, पैशन आया है यहाँ पे, जॉय आया है यहाँ पे, एंड ऑल्सो यहाँ पे गाइज आपके लिए है रिजेक्शन, ओके। सो गाइज यहाँ से भी देख लेते हैं, ओके। सो यहाँ पे है गाइज मिस्टिसिज्म, ओके। सो यहाँ पे कुछ ना कुछ तो है ऐसी चीज़ें। आप बहुत साइकिक मीडियम हो, आप कोई साइकिक मीडियम हो सकते हो, या आप किसी ऐसे पर्सन से मिलने वाले हो जो बहुत हिडन रहने वाले पर्सन, लाइक आपकी फैमिली में भी ऐसा हो सकता है, या कोई ऐसा आपको पता चले कि जो बहुत ज़्यादा लाइक साइकिक टाइप उसकी पर्सनालिटी हो, लाइक वो बहुत ज़्यादा यूनिवर्स में मानता हो, ठीक है। ऐसी कोई पर्सनालिटी आपकी लाइफ में आपके सामने आ सकती है, ठीक है, चाहे आपकी फैमिली में ही चाहे बाहर से, बट यस मिस्टिसिज्म को जो फॉलो कर रहा होगा वो आपके सामने आने वाला है, चाहे वो एस्ट्रोलॉजर हो सकते हैं, चाहे वो टैरो रीडर, हीलर, आपकी फैमिली में कोई ना कोई तो है यहाँ पे जो मुझे यहाँ दिख रहा है। ये आपके फ्रेंड सर्कल में हो सकता है, ठीक है, फैमिली सर्कल में हो सकता है। इस मुझे अभी डॉग दिखा है, ठीक है, सो uh, मुझे उसका नेम नहीं याद आ रहा, मतलब यस मेरे मुंह में है बट जुबान पे नहीं आ रहा, बट दिमाग में है जुबान पे नहीं आ रहा वो नेम। uh, उस डॉग को I think जो black black and sorry white and grey shade का होता है, उसकी आइस बहुत ज़्यादा like bluish type greyish type होती हैं, जो I think ice के एरियाज में रहते हैं, ठीक है। वो ही डॉग मुझे यहाँ पे दिख रहा है। सो आपके लिए कोई ना कोई मैसेज हो सकता है। ऑल्सो एक तरह से वॉल्फ की तरह भी दिखा मुझे, ठीक है, वॉल्फ भी हो सकती है वो। सो आपको डिवाइन मैजिक बिगिंस now ये वाला आप मंत्र चैंट कर सकते हो, ठीक है। वॉल्स मैजिक बिगिन now ये भी आप मंत्रा चैंट कर सकते हो, I think यही मंत्रा है। सो यहाँ पे ग्रीफ है, ठीक है, यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है आप बहुत दुखी हो, सैड फील करते हो कभी-कभी अपनी लाइफ में, ग्रीफ फील करते हो कि मेरी वजह से ऐसा हुआ, मैंने कुछ गलती की है, मेरी ग्रोथ क्यों नहीं हो रही, मेरी लाइफ में लोग ऐसे क्यों मिले मुझे जो मेरे साथ ट्रिक्स खेलते हैं, ठीक है, ट्रिकरी खेलते हैं। सो गाइस आपको ये कहा जा रहा है जो आपके साथ ये ट्रिक खेले, आपको रिजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, वो आपसे जलस फील करते हैं, इस वजह से ऐसा हो रहा है, because उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत पैशनेट हो अपनी लाइफ में, ओके, एंड वो पैशन आपके जो अंदर है उसकी वजह से वो आपके साथ ऐसा बिहेव करते हैं, ठीक है। लाइक आप स्टडी में बहुत अच्छा हो सकते हो, आपसे जलस फील करते हैं वो, ओके, एंड आप बहुत अकेले में भी हैप्पी रह लेते हो, ठीक है, आप बहुत यूनिवर्स में मानते हो, भगवान आपकी हर एक विश फुलफिल कर देते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ हो सकता है। सो इस वजह से भी ऐसा हो सकता है कि आपकी लाइफ में आप लोगों को बहुत ज़्यादा लोग डिफेंड करते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा लाइक आपको, आप जो चाहते हो उनके साथ अगर आप बात शेयर करना चाहते हो वो बात नहीं करते अच्छे से, ठीक है, एंड लाइक आपके साथ ट्रिक्स खेलते हैं, आपको रिजेक्ट करना पसंद करते हैं, ठीक है, हर बात में, एंड आप ग्रीफ में आ जाते हो, ठीक है। सो आपको कहा जा रहा है ये मत करो, जॉयफुल एनर्जीज में रहो, अच्छी एनर्जीज में रहोगे तो ऑफकोर्स आपकी तरफ मिरेकल्स भी अट्रैक्ट होंगे, ठीक है। मिरेकल्स आपकी लाइफ में होते हुए मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं एंड आप मिरेकल्स ही चाहते हो अपनी लाइफ में, लाइक आपको चाहिए भी कि यस आपकी लाइफ में मिरेकल्स हों, क्यों? क्योंकि आप अपनी लाइफ में कुछ अच्छा करना चाहते हो, ठीक है। एंड मुझे यहाँ पे एक और एनर्जीज दिख रही है कि यस आप लोगों को कहा जाए अपनी जॉयफुल एनर्जीज में ही रहो, जिससे आपकी लाइफ में आपका जो फेथ है, जो आपकी destiny है, वो भी आगे अच्छी ही रहे। ओके, एंड आप बहुत ज़्यादा लाइक हिडन चीज़ों में बहुत इंटरेस्टेड फील करते हो, ठीक है। आपकी destiny में ही था, सो इस वजह से ये है, आपने किसी चीज़ को खुद चूज़ नहीं किया गाइस। आप हम लोग ना ये सोचते रहते हैं कि हमने ये किया, हमने ये किया, नो, आप कुछ भी नहीं कर रहे हो। जो ऊपर यूनिवर्स ने लिखा हुआ है ना आपकी किस्मत में, वही हो रहा है। अब ये जो भी आपके साथ हो रहा है, ठीक है। लेकिन आपके साथ अगर कोई बुरा करके चला जा रहा है तो क्या पता आपने पास्ट लाइफ में उनके साथ कुछ किया हो, ठीक है। सो ये एनर्जीज हैं आपके लिए। सो आपको कहा जा रहा है अपने थ्रोट चक्रा के ऊपर वर्क करो। फिफ्थ चक्रा आर्केंजल गैब्रियल है, आपका थ्रोट चक्रा ओपन होगा ज़रूर इस लाइफ टाइम में। आप बहुत कम्युनिकेट अच्छे से कर लेते होगे, या तो कोई लोग बिल्कुल अच्छे से कम्युनिकेट नहीं करते होगे, बट यहाँ पे मुझे जो एनर्जी दिख रही हैं, आप फुल कॉन्फिडेंस के साथ बहुत अच्छे से, लाइक होता है ना कोई लेक्चर दे रहा है या फिर किसी को बोलना है, कुछ बताना है, वो बहुत अच्छा आपके अंदर ये एक तरह से आपकी खूबी हो सकती है, ठीक है, आपकी क्वालिटी हो सकती है एक तरह से, ठीक है। आप बहुत अच्छे से बोल चाल लेते हो, मतलब बोलते हो बहुत अच्छे से। आपके लिए कहा जा रहा है कि अपने अंदर स्ट्रेंथ फील करनी है आपको, या फिर आपकी destiny में है कि आप बहुत स्ट्रांग हो एंड आपको स्ट्रांगनेस वो फील भी होती है। ओके, यहाँ पे डोर टू रोमांस, आपके लिए डोर्स ओपन है रोमांस के। ओके, आप बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में लव रिलेशनशिप के थ्रू रिश्ते आने वाले हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा ऑफर्स आपको इस लाइफ टाइम में मिलने वाली हैं, मतलब आप चाहो चाहे ना चाहो, आप सिंगल भी रहना चाहोगे ना तो नहीं रह पाओगे, ठीक है। लाइक आपकी लाइफ में कोई ना कोई तो आता ही रहेगा, आपकी तरफ लोग अट्रैक्ट होते ही रहेंगे। ओके, थर्टी नाइन नंबर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए, twelve number, fifty number, five number, thirty three number and six number important हो सकते हैं आपके लिए। ओके, आपके लिए रोमांस का डोर ओपन है, आने वाले टाइम में भी हो सकता है। एंड सी दिस, वही चीज़ आ चुकी है। ये लोग जो भी है डिसीट, कुछ लोग लोग आपके साथ धोखा करके चले जाते हैं, आपको बेवकूफ़ समझकर चले जाते हैं गाइस, वो बेवकूफ़ हैं, ठीक है, आप नहीं हो। बिकॉज आप तो गाइस अपनी तरफ से सब अच्छा ही करते हो ना, आप तो अच्छा सोचते हो ना। अगर कोई आपके बारे में बुरा सोच रहा है तो गाइस वो उसके कर्मों में जा रहा है, ठीक है। लाइक यहाँ पे सीधे से आपको उनके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, बट आप ओवर थिंकिंग करती रहती हो या करते रहते हो, ठीक है। आपको कहा जा रहा है ओवर थिंकिंग मत करो, ये आपके लिए ही गलत हो गया, आप स्ट्रेस फील करोगे, आप डिप्रेशन में चले जाओ, क्या ही फ़ायदा, ठीक है। सो इससे अच्छा है आप स्टडीज़ में, बुक्स में अपना मन लगाओ, स्टडीज़ करो, ठीक है, अच्छे से स्टडी करना सीखो, लाइक स्टडी करने लग जाओ। कोई भी बुक अगर आपको टेंशन फील हो रही है ना, किसी भी वजह से स्ट्रेस फील हो रहा है, तो कोई ना कोई चीज़ बुक उठाओ एंड उसको रीड करना स्टार्ट कर दो।
आपका स्ट्रेस बहुत अच्छे से मतलब जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। आपके लिए 47 एंड 11 एंड 7 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है, 25 नंबर, 22 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ओके। आपके लिए यिन एंड यांग की एनर्जीज आई हैं। आपको कहा जा रहा है आप अपनी लाइफ में बैलेंस बनाना पड़ेगा आपको अपनी लाइफ में, ठीक है। बहुत ज़्यादा लाइक आप बहुत इमोशनल भी हो, आप बहुत पैशनेट भी हो, तो आपको कहा जा रहा है बिल्कुल ही आपको इस लाइफ टाइम में ना हर टाइम ये सोच कर चलना पड़ेगा, आपको बैलेंस बना के चलना पड़ेगा, ठीक है। अपनी लाइफ में आपकी एनर्जीज कैसी चल रही हैं इस टाइम पे, उसके ऊपर बहुत फोकस रखना पड़ेगा, ओके आपको। एंड हर एक चीज़ को बैलेंस में कैसे रखना है वो आपको सीखना पड़ेगा। ये मतलब आपका बर्थ ही इसलिए हुआ है कि ये सब चीज़ें सीखो, क्या आपका आपने यही सब चीज़ें सीखने के लिए दोबारा बर्थ लिया है। एंड यूनिवर्स आप कहना चाहते हैं money का इशू बिल्कुल नहीं है यहाँ पे, ना ही love का इशू है, बट यस जो आपके लोग खिलाफ हैं, ठीक है, आपको आपके अपोजिशन में हैं, ठीक है, वो आपको कुछ भी नहीं कह सकते जब तक आप सही रास्ते पे हो, ठीक है। सो ब्राइट फ्यूचर की ओर बढ़ो अपनी आ, आपका इस लाइफ टाइम में ब्राइट फ्यूचर है, चाहे वो आपकी marriage के बाद है चाहे marriage से पहले है, बट यस है। एंड आप जो वेट कर रहे थे ना किसी चीज़ का, वो वेटिंग पीरियड भी यहाँ पे ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। कोई भी हो सकती है चीज़, ये marriage हो सकती है, love हो सकता है, जॉब हो सकती है, career में प्रमोशन हो सकती है आपके, ठीक है, कुछ भी है यहाँ पे। तो गाइस स्ट्रेस फ्री हो जाओ, आपकी लाइफ में आपका जो भी वेटिंग पीरियड था वो ख़त्म होता हुआ दिख रहा है यहाँ पे, बिल्कुल एंड पे आ चुके हो आप, ठीक है। पेज ऑफ कप्स है यहाँ पे, पेज ऑफ कप्स आपकी लाइफ में आ, आपको यही कह रहा है कि आपकी तरफ कोई ना कोई ऑफर आ रही है वाटर साइन के पर्सन की तरफ से। आपसे एज में छोटे हो सकते हैं या फिर एज बड़ी है, बट यस स्टूडेंट लाइफ जी रहे हैं ये पर्सन, ओके। अभी स्टूडेंट है, स्टडी कर रहे हैं, लाइक आगे भी लाइक होता है ना कि कुछ लोग बच्चों का स्टडी करना ज़्यादा ही पसंद होता है, बुक्स रीड करना, ठीक है। सो आपको कहा जा रहा है कि यस ये अभी कुछ लर्न कर रहे हैं अपनी लाइफ में, सो इस वजह से ये नहीं आ पा रहे हैं, ठीक है। आ, ये जो भी आपकी लाइफ में destiny में पर्सन लिखे हुए हैं, चाहे सोलमेट हैं या ट्विन फ्लेम है, ठीक है। यहाँ पे है सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स। सो आप ट्रैवलिंग करोगे इस लाइफ टाइम में, ट्रैवलिंग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ट्रैवलिंग यहाँ पे दिख रही है एंड यहाँ पे गाइस ट्विन फ्लेम है यहाँ पे, ओके। जो भी आपकी लाइफ टाइम में आएंगे ना शादी के लिए, वो ट्विन फ्लेम हो सकते हैं आपके, या फिर वो पर्सन के साथ आपकी शादी हो सकती है, ठीक है, जो भी आपकी इस destiny में लिखे हुए हैं ना, यही पर्सन आपको सपोर्ट कर, करते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे। बहुत ज़्यादा आपके साथ वो ट्रैवलिंग भी करते हुए दिख रहे हैं या आप दोनों ही मूव ऑन करते हुए दिख रहे हो एक टाइम पे, ठीक है। बट आफ्टर सम टाइम आप marriage भी आपकी दिख रही है, बट चाहे लेट हो चाहे जल्दी, उसके लिए आप पर्सनल रीडिंग बुक करवा सकते हो कि अपने marriage का क्वेश्चन अगर आपके माइंड में आ रहा है, ठीक है। पर्सनल रीडिंग अगर लेनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है इंस्टाग्राम का, वहाँ मुझे डीएम कर देना क्लिक करके, ओके। सो, यहाँ पे आपको कहा जाए marriage आपकी destiny में लिखी हुई है, सिर्फ वेटिंग पीरियड आपका ख़त्म होता हुआ दिख रहा है, डोंट वरी। एंड ऑल्सो आप बहुत पैशनेट भी हो, चाहे वो आपकी शादी के लिए हो सकते हो, चाहे वो अपने career में स्टेबिलिटी के लिए हो सकते हो, बट यस आप बहुत पैशनेट दिख रहे हो मुझे यहाँ पे। बहुत ज़्यादा अच्छी एनर्जीज आपकी शो हो रही हैं मुझे यहाँ पे। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जीज है। सो, आपकी लाइफ में आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो, ठीक है। इस लाइफ टाइम में आप बहुत अट्रैक्टिव रहोगे, लोग आपकी तरफ अट्रैक्शन फील करते हुए यहाँ पे दिख रहे हैं मुझे, एंड आप बहुत इंट्यूटिव भी रहोगे या रहोगे, ठीक है। सो गाइस आप एनर्जीज को खुद समझ लेना, आप अगर बॉय हो या गर्ल, ठीक है, अपने अकॉर्डिंगली देख लेना। ये ये सभी के लिए रीडिंग है, चाहे आप डाइवोर्सी हो चाहे एलजीबीटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, सभी के लिए रीडिंग है, आप सभी देख सकते हो, don't worry, okay, without stress देख सकते हो आप, टेंशन देख सकते हो। बाकी गाइस पर्सनल रीडिंग तो अगर आपको लेनी वो पेड रीडिंग है, ठीक है, यहाँ पे मैं फ्री में आपके लिए करती हूँ। तो गाइस अगर आपने लाइक ही नहीं किया तो क्या ही फ़ायदा मेरा रीडिंग बनाने का, ठीक है। लाइक कर दो सो that जिसको भी इसकी नीड हो उस तक ये रीडिंग पहुँच पाए, एंड सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो, ओके। सो आने वाले सभी नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। वॉन्ड्स की एनर्जीज यहाँ पे ज़्यादा है गाइस, आप लोग एरीज, लियो, सेजिटेरियस राशि के हो सकते हो, या फिर आपके sun, moon, rising and north node में ये राशियाँ आती होंगी, एंड या फिर आप कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस साइन के हो सकते हो। ओके, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी यहाँ पे दिख रहा है, बट यस वो इतना नहीं शो हो रहा है, बट यस वो भी है। यहाँ से देख लेते हैं गाइस एक या दो मैसेज आपके लिए, आपको आपके स्पिरिट गाइड्स क्या बताना चाहते हैं। Okay, what is written in your destiny? Okay, so prayer is important for you. Charity करो गाइस, जो अगर आपको लगता है कि आपको चैरिटी करने की ज़रूरत है किस टाइम पे, तो आपको चैरिटी करने, करनी चाहिए। Okay, prayer and contemplation, connect with heaven, ask and you shall receive. So आपको कहा जा रहा है आप अगर कुछ कहोगे, किसी को कुछ मांगोगे तो गाइस आपको वो दिया जाएगा, ठीक है। प्रेयर्स करो, हेवन के साथ कनेक्ट हो जाओ, आपको जो चाहिए वो यूनिवर्स खुद देगी आपको, ठीक है। सो, यहाँ पे ऑल्सो सरपेसिस पे है, यहाँ पे सेरापिस पे एसेशन। आपको कहा जाए move into your true self. So guys, अगर आप अभी तक अपने ट्रू सेल्फ में मूव किए ही नहीं हो तो आपको ये कहा जा रहा है move into your true self, rise above the darkness, the light is here. So आपके लिए रोशनी है। आपको कहा जाए डार्कनेस में अगर आप बहुत टाइम से थे, लाइक लोग आपसे जलस हो रहे थे, आपको अच्छा फील नहीं होता था, आपको नज़र फजर बहुत जल्दी लग जाती थी, बट आने वाले टाइम में आपको कहा जा रहा है rise above the darkness, the light is here. So light आपके आसपास है, ठीक है, आपको ढूंढनी पड़ेगी। मतलब ये आपके career वाइज भी हो सकता है कि आपको जॉब अपने लिए ढूंढनी पड़ेगी, ठीक है, बट आपके आसपास ही है वो जॉब, ठीक है, आपको किसी ना किसी पर्सन के थ्रू भी मिल सकती है, ठीक है। सो, यहाँ पे आपकी लाइफ में, इस लाइफ टाइम में आपकी destiny में है कि धर्मा अनफोल्ड होगा आपकी लाइफ टाइम में। Remember that you are on the path, take one step at time to happiness. So guys, आपको इस लाइफ टाइम में आपका लाइफ पर्पस ज़रूर पता चल जाएगा। आपको ये भी पता चल जाएगा कि आप इस लाइफ टाइम में इसलिए आए हो कि आपका कोई ना कोई पाथ, आपको रास्ता थमा रखा है यूनिवर्स ने, एंड आपको उसके थ्रू जाना ही जाना पड़ेगा, ठीक है। एंड आपको कहा जा रहा है कि अपना एक एक स्टेप लो खुशियों की तरफ, हर एक स्टेप में खुशियाँ मांगो अपने लिए, ठीक है, एंड आपको दी भी जाएँगी, ओके। सो गाइज, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, bye. So hello everyone, Har Har Mahadev guys, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग भी अच्छे होंगे। पाइल टू। सो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है 2 11 5 15 9 3 17 7 21 13 19 25 23 27 एंड 29, सो आपके लिए थी गाइस सेकंड पाइल। या फिर अगर आपने एफ्रोडाइट गॉडेस को पिक किया है तो आपके लिए सेकंड पाइल थी, ओके। सो यहाँ पे आज आपके लिए हम रीडिंग लेकर आ रहे हैं, मतलब आपको रीडिंग यही थी, fate of your life क्या है, आपकी destiny क्या है, ओके, आपका भाग्य में ऐसा क्या लिखा है जो आपको मिलकर ही रहेगा, ओके। सो आपका नियर फ्यूचर भी इसमें एड ऑन होगा, ओके, आप मतलब वो चीज़ें भी बीच में आ जाएँगी आपके लिए, ओके। सो यहाँ पे गाइस सबसे पहले इनर गॉडेसेस हैं। आपको कहा जा रहा है इस लाइफ टाइम में आप अपने खुद की बहुत सेल्फ केयर करने वाले हो, अपने ऊपर बहुत फोकस करने वाले हो, कैसे क्लॉथ्स पहनने हैं मुझे, कैसे रहना है, मेरा हेयर स्टाइल कैसा होगा, ओके। सो चाहे आप गर्ल हो चाहे बॉय, आप दोनों के लिए ही है, ओके। चाहे गाइज आप डाइवोर्सी हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, एलजीबीटी कम्युनिटी से हो, सबके लिए ही ये रीडिंग होगी, ओके। मैंने Intro में यही बोलती हूँ। तो गाइज एनीवेज यहाँ पे आपको कहा जा रहा है awaken the goddesses within you through dance, self care and appreciating your divinity.
सो, आपके अंदर इस लाइफ टाइम में बहुत ज़्यादा आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ भी रहने वाली हैं सेकंड पाइल। मीन्स आप लोगों को डांस करना पसंद हो सकता है, ठीक है, अपने सेल्फ केयर, अपने आप का ख्याल रखना कैसे है वो आपको पसंद है, अपने अंदर के डिविनिटी को कैसे अवेकन रखना है, उसको अप्रिशिएट करना है अपने आप को। मतलब होता है ना कुछ लोग बहुत ज़्यादा सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, मतलब मैं ही अच्छा हूँ, मतलब उसको सेल्फिश भी कह सकते हैं हम, बट वो in the positive way, okay, आप अच्छे वे में हम सेल्फिश कहेंगे। मीन्स उनको अपना ही जैसे अपने बारे में ही उनके अंदर माइंड में चलता रहता है, ठीक है, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसे करूँगा, मैं ऐसे हूँ, अच्छा दिख सकती हूँ, ठीक है। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे मैं आपको बोल रही हूँ, ठीक है, अपने बारे में ही सोचना ज़्यादा। एंड आपको कहा भी जा रहा है आप अपनी अवेकन करो जो आपके अंदर की गॉडेसेस हैं, एंड डांस करो, सेल्फ केयर करो, एंड ये आपके destiny में ही है, ओके, आपका फेथ ही है ये जो आपको करना ही करना है, ठीक है। सो, सबसे पहले यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या आता है। आज हम ये देखेंगे कि आपकी destiny में क्या लिखा है, इसमें नियर फ्यूचर भी आ जाएगा आपका। ओके गाइस, दो कार्ड्स तो आ चुके हैं यहाँ पे आपके लिए, तीन। ओके, सबसे पहले इम्पास, ओके, यहाँ पे क्रिएशन। गाइस मैंने क्या बोला, आप बहुत ज़्यादा आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ के हो, मीन्स आप बहुत क्रिएटिव भी हो सकते हो। ओके, सो यहाँ पे आपके लिए इंस्टिंक्ट। ओके, यहाँ तो आप बिल्कुल ही आर्टिस्टिक नहीं हो, मतलब आर्टिस्टिक कैसे होता है, लाइक फॉर एग्जांपल आप बहुत ज़्यादा जोक्स करना पसंद करते हो, वो भी एक तरह से आपकी क्वालिटी ही हुई ना, वो भी एक तरह से आर्ट हुआ आपका, ठीक है। आपको पेंटिंग्स करना पसंद है, आपको डांस करना पसंद है, आपको सिंगिंग करना पसंद है, ये सब चीज़ें ही आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ में आ जाती हैं, ठीक है। ओके, परसेप्शन। सो गाइस आज है हमारा सेवन्थ नवरात्र, I think आज काल रात्रि, ठीक है, काली माँ का दिन है, ठीक है। So so happy Navratra to everyone guys. Dussehra आ चुका है, ठीक है, बहुत पास है हमारे, ठीक है, विजयदशमी। सो यहाँ पे है enlightenment and facade and bottom of the deck growth. So guys इस लाइफ टाइम में आप पहली चीज़ तो ये भूल ही जाओ कि आपको कभी ग्रोथ नहीं मिलेगी, ठीक है। आप ये याद रखो कि यस आपको इस लाइफ टाइम में ग्रोथ मिलने वाली है, बहुत ग्रो करने वाले हो आप अपनी लाइफ में। लाइक like, मैंने आप, आपको जैसे बताया कि आप अपने आप के ऊपर काम कर रहे हो ना, तो उसकी वजह से आप अगर आप खुद रिलैक्स्ड हो तो आप अपने वर्क के ऊपर भी अच्छे से फोकस कर पाते होगे। अपने इंटरेस्ट जो आपके जिस माइंड में जिसके बारे में जिस चीज़ के बारे में इंटरेस्ट है उसके ऊपर बहुत फोकस करते होगे, ठीक है। सो ऑल्सो पास है यहाँ पे आप लाइक होता है ना कि खुले हाथों से, जैसे बॉय खड़ा है, चाहे आप गर्ल हो चाहे बॉय, आप खुले हाथों से अपनी ब्लेसिंग्स को रिसीव करना पसंद करते हो, ठीक है। या फिर ये हो सकता है कि ये कोई पर्सन है आपकी लाइफ में, इंपॉर्टेंट पर्सन आ सकते हैं, ठीक है, इस लाइफ टाइम में, जो आपकी destiny में ही लिखे हुए हैं, सोलमेट हो सकते हैं आपके, ट्विन फ्लेम हो सकते हैं, चाहे कार्मिक भी हो सकते हैं, ठीक है। कार्मिक का इस गलत पर्सन नहीं होता है, ठीक है। कार्मिक पर्सन वो होते हैं, लाइक फॉर एग्जांपल आपके पास्ट लाइफ में जो आपके स्पाउस थे, ठीक है, वो आपकी लाइफ इस उनका कोई ना कोई ना आपने उनके साथ कुछ गलत किया या उनको फील हुआ हर्ट आपकी वजह से, ठीक है। सो इस लाइफ टाइम में वो आपके साथ, या आपने उनकी लाइफ में लाइक पॉजिटिव वे में भी आपने उनका हेल्प की है, आपने उनको ग्रो करवाया था इस पास्ट में, इस लाइफ टाइम में वो आएंगे ज़रूर आपको, ठीक है। लाइक हम किसी को ऐसे ही नहीं मिल जाते, जो हमारे जी एफ बी एफ्स होते हैं वो ऐसे ही आए होते हैं हमारे पास, ठीक है। हमने उनके साथ कुछ किया हो, हम लाइक अगर आपको बहुत प्यार करने वाला स्पाउस मिल गया ना, पर्सन मिल गए बी एफ जी एफ, समझ लीजिए आपने पिछली लाइफ में उसको बहुत प्यार दिया है, पास्ट लाइफ में बहुत उसकी केयर की है, चाहे कोई भी हो सकता है वो, ठीक है, आपके फैमिली मेम्बर्स में से कोई हो सकता है जो इस लाइफ टाइम में आपको बहुत प्यार देने आया है, ठीक है। सो इम्पास है यहाँ पे। ऑल्सो क्रिएशन, आप बहुत न्यू क्रिएशन करने वाले हो, चाहे वो आपकी होता है ना परसेप्शन को ही चेंज कर देना लोगों की, वो भी एक तरह से क्रिएशन ही होगी, न्यू क्रिएशन, ठीक है। चाहे आप कोई चीज़ों को क्रिएट कर रहे हो, नई चीज़ों को, ठीक है, लाइक आपने लोगों की थिंकिंग्स चेंज कर दी कि पहले सोचते थे लोग कुछ कि लड़कियों को नहीं पढ़ाना चाहिए, अब कहते हैं कि लड़कियों को पढ़ाना चाहिए, तो वो एक तरह से परसेप्शन चेंज ही हुई ना लोगों की, तो वो चीज़ यहाँ पे दिख रही है, क्रिएशन। किसी ने तो ये चीज़ थॉट लाया ही होगा दिमाग में, तभी ये सब चीज़ें हो रही हैं ना, तो ये चीज़ों के ऊपर फोकस कर रहे हैं यहाँ पे आप यूनिवर्स, एंड आपको बोलना चाह रहे हैं कि आप ये क्रिएशन कर सकते हो, कोई नई चीज़ें, ठीक है। इंस्टिंक्ट, आपकी इंट्यूशन का भी बहुत बड़ा रोल रहने वाला है, आपकी इंट्यूशन बहुत आपको हेल्प करने वाली है, ठीक है, आप बहुत इंट्यूटिव हो भी सकते हो। परसेप्शन है यहाँ पे, uh, आप लाइक आपकी परसेप्शन दूसरों से बहुत अलग रहेगी इस लाइफ टाइम में, आप कुछ सोचोगे दूसरे लोग कुछ सोचेंगे, ठीक है। सो थोड़ा सा आपको उससे उसमें लाइक होता है ना अपोजिशन फेस करनी पड़ सकती है, बट आपको थोड़ा सा कहा जा रहा है कि it's okay. आप बहुत मतलब होता है ना कि आपकी परसेप्शन बहुत अच्छी है, आपके साथ बर्ड्स हैं, आपके साथ बटरफ्लाइज, आपके साथ नेचर है, ठीक है। आपको नेचर में जाना भी पसंद होता होगा, मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है। बटरफ्लाइज आपके लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन को भी शो कर रही हैं, आपकी लाइफ में चेंज आता हुआ दिख रहा है। फैकेड है यहाँ पे, सो, आपको अपने बड़े, आपके जो बड़े हैं, मतलब आपके एंसेस्टर्स हैं या फिर आपके जो दादा दादी नाना नानी हैं जो आपसे बड़े हैं, वो आपकी बहुत हेल्प करने वाले हैं इस लाइफ टाइम में। एंड ऑल्सो आपको वो सपोर्ट करने वाले हैं, या चाहे आपके एंसेस्टर्स भी हैं, ठीक है, आपको कोई बड़े नहीं मिले आपकी लाइफ में, आपके एंसेस्टर्स भी बहुत हेल्प करते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे। आपकी एनलाइटमेंट ज़रूर होगी इस लाइफ टाइम में, ओके। आप बहुत एनलाइटेंड फील करने वाले हो इस लाइफ टाइम में कुछ टाइम पे, ठीक है। होता है ना कि कुछ एज के बाद ही ये सब चीज़ें मिलती हैं, तो वही चीज़ मैं आपको बोल रही हूँ, कुछ एज के बाद ही ये सब चीज़ें आपके सामने आएंगी, ठीक है। आप विक्ट्री हासिल करने के लिए बने हो कि आपको विक्ट्री चाहिए इस लाइफ टाइम में, चाहे कोई भी चीज़ है, चाहे वो लव रिलेशनशिप में आपको शादी करनी है उस पर्सन से, ओके, चाहे आप जॉब के लिए आप कर रहे हो, आपको विक्ट्री अगर नहीं मिलेगी ना तब तक आप बैठोगे नहीं आराम से, ठीक है। इस लाइफ टाइम में आपको विक्ट्री चाहिए हर चीज़ में, फर्स्ट रहना है आपको, ठीक है। ये मुझे यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं आपकी। सो ओके, यहाँ पे है फोर्थ चक्र आर्केंजल रफियल। आपकी लाइफ में आपका हार्ट चक्र, आप बहुत, मुझे ऐसा लग रहा था आप बहुत, आपका दिल बहुत सच्चा है, ठीक है। यहाँ पे भी डिविनिटी जब आया ना तो मैंने सोचा कि आप बहुत रियल पर्सन हो, रियल रियलिटी में जो है आप वही हो सबके सामने, ठीक है। आपका कोई सेकंड फेस नहीं है, होगा बट वो वाला गलत फेस नहीं जो नेगेटिव लोग होते हैं बहुत, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा दिल से अच्छे हो, आपको ये भी कहा जा रहा है। इस लाइफ टाइम में ये आपके लिखा हुआ था, आपकी किस्मत में था ये। एंड आर्केंजल रेफियल आपके साथ हैं, अगर आपको हार्ट की हीलिंग करनी है ना वो भी आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। कुछ टाइम ऐसा हो सकता है कि आपकी लाइफ में फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स देखने को मिले हैं आपको, ठीक है, या फिर ऐसा कुछ हो, बट उससे घबराना नहीं है, ठीक है। उसमें उस टाइम में आपको अपने ऊपर काम करना है, उस टाइम में आपको अपने वर्क के ऊपर काम करना है, ठीक है। लाइक वो जो टाइम होगा ना आपके लिए एक्शन के लिए होगा, उस टाइम में आपको एक्शन लेना है कि क्यों नहीं है मेरे पास money, इट्स ओके, अब मैं अपने ऊपर काम करूँगा, अपने वर्क को और ज़्यादा मतलब बढ़ाऊंगा, ठीक है, सो दैट मैं ये जो मेरे लाइफ में फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हैं वो ना देखूं आगे, ठीक है, ना ही मेरे आगे फैमिली देखे, ठीक है। सो यहाँ पे ये एनर्जीज हैं कि आप अपनी लाइफ में एक्शन लोगे तब आपकी लाइफ में ये सब चीज़ें होंगी, या फिर आपके ट्विन फ्लेम जब आएंगे, आप जर्नी कर रहे होगे ना, वो आपके लिए बहुत बेस्ट रहेगी। जिस टाइम आप घूमो फिरोगे वो आपके लिए बेस्ट टाइम होगा, क्योंकि उस टाइम में आपको कोई ना कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है, उस टाइम में आपको कोई ना कोई money वाइज कोई लाइक अबंडेंस आपकी तरफ आ रही है, ठीक है, वो मैसेजेस आपको मिल सकते हैं, ठीक है, लाइक इन रियल, ठीक है। ट्रैवल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा इस लाइफ टाइम में। आपकी destiny में ही लिखा हुआ है कि आप बहुत ट्रैवल करने वाले हो, अकेले ट्रैवल करने वाले हो। मुझे यहाँ पे आपके साथ कोई पार्टनर नहीं दिख रहा, ठीक है, आप अकेले ही ट्रैवल करने वाले हो।
एक्शन, यहाँ पे आपकी love लाइफ आपको बैलेंस करके चलना पड़ेगा love लाइफ को। अगर आपको अकेले रहना पसंद है ना तो गाइस थोड़ा सा अगर आपके पार्टनर हैं तो उनके साथ आपको चलना ही पड़ेगा, ठीक है। आपको पसंद है अकेले रहना, बट अपनी ये वाली पसंद को आपको ख़त्म करना पड़ेगा अगर आपको रिलेशनशिप्स में परफेक्ट रहना है, उसमें कुछ आगे बढ़ना है, ठीक है। सो यहाँ पे सिक्स चक्र आर्केंजल मेटाट्रॉन है, आपके इंट्यूशन के बारे में ही बता रहे हैं ये। आपका थर्ड आई चक्रा बहुत ओपन हो सकता है इस लाइफ टाइम में। आपको मतलब सोचने की ज़रूरत नहीं है कि आ, मैं जो सोच रहा हूँ वो सही है या गलत, ठीक है, क्योंकि आपके इंट्यूशन बहुत राइट आपको डिसीजन आपके मतलब लेने वाले हो आप अगर आप अपने इंट्यूशन के थ्रू लोगे, ठीक है। सो गाइज आप पर्सनल रीडिंग बुक करवा सकते हो मुझसे, पर्सनल रीडिंग्स ओपन है, ओके। लिंक डिस्क्रिप्शन में है इंस्टाग्राम का, इंस्टाग्राम अगर आप हो तो वहाँ पे आप मुझे डीएम कर देना इंस्टाग्राम पे रीडिंग के लिए, ओके। एंड अगर आप लोग पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो और अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो कि मुझे रीडिंग चाहिए, ओके। एंड अगर आप लाइक कर दो इस रीडिंग को तो गाइज जिसको इसकी रीडिंग की ज़रूरत होगी ना उस तक ये पहुंच पाएगी, ठीक है। एंड सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आने वाले टाइम आने वाले जो भी नोटिफिकेशंस है ना वो आपको मिलते रहे, ओके। और अब मंथली रीडिंग्स भी आना स्टार्ट मैं कर दूंगी, मंथली रीडिंग्स स्टार्ट हो जाएंगी नवंबर मंथ की, ठीक है। सो अगर आपने वो देखनी है तो आप सब्सक्राइब कर लो चैनल को, ठीक है। आपके लिए ten number, two number, one number, twenty eight, thirty eight, eleven, seventeen, eight या फिर थर्टीन या फोर नंबर, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ओके। ओके, यहाँ पे एम्परर आया है आपके लिए, queen of pentacles, the hair of the hermit, sorry hermit, five of cups, nine of pentacles. Guys ये माइनर अरकाना होता है, ये माइनर अरकाना है queen of pentacles and queen of pentacles minor arcana है एम्प्रेस का, ठीक है। सो मैं आपको बता दूं आप इस लाइफ टाइम में एम्परर बनने आए हो। आपकी मदर या आपकी सिस्टर्स या जो भी फेमिनाइन एनर्जीज है बहुत इफेक्ट करने वाली हैं इस लाइफ टाइम में आपको, ठीक है। आप चाहे बॉय हो चाहे गर्ल, आप समझ लीजिए आप एक एम्परर हो, ठीक है। और आपकी लाइफ में जो भी लेडीज़ हैं, जो भी चाहे आपकी मम्मा है, सिस्टर है, चाहे बॉय हो चाहे गर्ल, ये मैटर नहीं करता, ठीक है। जो भी फेमिनाइन है, जो आपको आपकी गुरु भी हो सकती हैं, ठीक है।
वो बहुत हेल्प करने वाली हैं आपको, बहुत ज़्यादा लाइक आपके अंदर चाहे ईगो है बट वो हेल्प करेंगी अपनी तरफ से, अपनी तरफ से ममता दिखाएंगी आपको, ठीक है। बहुत केयर करने वाली हैं आपको, ठीक है। money वाइज भी आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है उनसे आपको। चाहे आपको अकेला रहना पसंद है, आप मुझे ऐसा दिख रहा है आपके लव रिलेशनशिप्स में ना आप उनमें तो अच्छा रहोगे बट आपकी फैमिली का डर होगा आपको कि वो मानेंगे या नहीं, तो इस वजह से आप ना अकेले ही रह जाओगे, ठीक है। ऐसा मुझे दिख रहा है। अगर आप स्टेप ले लोगे ना उनकी तरफ से, आप लाइक हो गया ना कि आपको फैमिली के बारे में नहीं सोचना। गाइस मैं आपको ये बता दूं, पर्सनल रीडिंग आप ले सकते हो बट कुछ लोगों को अकेला रहना पसंद होता है ना, तो वो मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपको अकेले नहीं रहना, आपको पार्टनर चाहिए ना, तो आप बिना किसी किस सोच की सोच लो कि यस आपकी ये हैबिट है कि आपको अकेला रहना पसंद है बट आपकी लाइफ में ये पार्टनर लिखे हुए हैं, ठीक है। बहुत केयरिंग पार्टनर है आपके, ठीक है, बहुत लविंग केयरिंग। अगर आप गर्ल हो ना तो आपके लिए थोड़े से ईगो वाले हैं बट आपको बहुत प्यार करने वाले होंगे, बहुत money वाइज बहुत स्टेबल रहने वाले हैं वो पर्सन, ओके। यहाँ पे अगर आपको लव marriage करनी है ना सेकंड पाइल, तो आपके लिए थोड़ी सी ये है कि आपकी फैमिली थोड़ी सी नहीं मानेगी, ठीक है। मैं आपको ये बता दूं, यहाँ पे ये जनरल रीडिंग है, वैसे पर्सनल रीडिंग मैंने आपको बोल दिया है, आप करवा सकते हो, ठीक है। एंड आप बहुत कुछ मैनिफेस्ट करने वाले हो इस लाइफ टाइम में अपने लिए, आप मैनिफेस्ट करते रहोगे, आपको मैनिफेस्टेशंस करनी है, ठीक है। जेमिनाई राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, मिथुन राशि। सो मैनिफेस्टेशंस, आप यहाँ तो ऐसा हो सकता है आप जो मैनिफेस्ट करते हो वो हो जाता है, ठीक है। आपके ऊपर भगवान का हाथ होगा क्योंकि आप अपनी सेल्फ केयर के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हो ना, तो इसकी वजह से यूनिवर्स भी आपसे हैप्पी है कि यस इसको ये चीज़ देनी चाहिए, ठीक है। चाहे इसकी किस्मत में नहीं लिखी है बट इसको देनी ही पड़ेगी ये चीज़। सो, ये सब आपको बहुत चीज़ें ऐसी मिल रही मिलेंगी जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। सो गाइस बहुत सारे कार्ड्स हैं, तीन आ चुके हैं, मुझे दो चाहिए थे, वो भी गाइस कृष्णा जी आ चुके हैं खुद ही, आप देख लो खुद ही गाइस। वाओ ग्रेट। सो मुझे ये तीनों ही लेने पड़ेंगे, ठीक है। बाकी मेरा मन था कि पहले मैं आ, दो ही कार्ड लूँ, ठीक है। एनीवेज यहाँ पे कृष्णा जी आए हैं first pile, second second pile आप लकी हो, आपके रीडिंग में खुद ही कार्ड आए हैं ये। सो, कृष्णा जी हैं यहाँ पे, आपको कहा जाए ट्रस्ट करो अपने स्पिरिचुअल गाइडेंस के ऊपर, कमेंट ये आपकी जो कमिटमेंट है ना वो रिकॉग्नाइज की जा रही है। आप कुछ भी कह चाह रहे हो आपको वो दिया जाएगा। आपको बहुत प्यार करते हैं कृष्णा जी, ठीक है, अनकंडीशनली love करते हैं आपसे वो। Okay, so you are loved unconditionally, आपके ये मैसेज है, बट आपको डिवोशन शो करना ही पड़ेगा उनको, ठीक है, अपना।
एंड यहाँ पे है humanity and benevolence, faith card है यहाँ पे। Have faith in the universe कि ये सब चीज़ें होंगी मेरे साथ। ह्यूमैनिटी में बिलीव करने वाले हो बहुत ज़्यादा, आप बहुत हेल्प करने वाले हो लोगों की आप इस लाइफ टाइम में। आपको कहा भी जा रहा है stay calm, trust good in yourself and others, see the light in the world. आप खुद भी बहुत इंडिपेंडेंट रहने वाले हो के गाइस, एंड, uh, आपका कोई ना कोई बिजनेस हो सकता है इस लाइफ टाइम में, आप वो चला रहे हो, ठीक है। आपको कहा भी जा रहा है काम रहिए, शांत रहिए, ट्रस्ट करिए जो भी अच्छा है आप में और दूसरों में, एंड सभी में रोशनी देखने की कोशिश करिए। ओके, सो पॉल है यहाँ पे, एक्सपीरियंस करोगे आप ग्रेस, अपने शेयर करोगे अपने गिफ्ट्स को लोगों के साथ, ग्रेस के साथ। ओके, एंड जो इंस्पायर करने की वेव्स है ना या फिर love है वो आपकी तरफ खुद ही आएगा, ठीक है। आपको रिलैक्स रहना है। लॉर्ड कृष्णा आपको बहुत प्यार करते हैं एंड आपकी तरफ आपके ट्विन फ्लेम आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक्शन कार्ड था, ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं, ठीक है। सो गाइज, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो ऑफकोर्स लाइक तो करके ही जाना गाइज, ठीक है। मैं इतना हार्ड वर्क करती हूँ, तो फैमिली के मेंबर भी बन जाओ, सब्सक्राइब कर लो चैनल को। अभी के लिए इतना ही गाइस। Har Har Mahadev, राधे राधे। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझसे बुकिंग करवा सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ पे मुझे डीएम कर देना, ओके। या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो। चैनल को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो वो आप कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली, ओके। सो अभी के लिए इतना ही, बाय।